कटनी जिले के बढ़वारा इलाके में जोला चाप डॉक्टरों की मनमानी चरम पर है कई बड़ी घटनाय सामने आने के बाद भी स्वास्त बिभाग के उच्च अदिकारी कारवाही करने की जहमत नहीं उठा रहे हैं यही कारण है कि शेत्र से आए दिन मरीजों को जान के साथ खिलवार करने के माम दे लगातार सामने आ रहे हैं वहीं एक बार फिर बढ़वारा थाना शेत्र के भुड़सा ग्राम से एक अजीबो गरीब मामदा सामने आया है जहाँ एक मेडिकल संचालक ने यूवक को ऐसी दवा दे दी कि उसकी जवान ही काम करना बंद कर दी यूवक के पिता नरेश चौधरी ने जानकारी देते हुए बताए कि भुड़सा ग्राम मैं इस्तित मामेडिकल मैं मेरा पुत्र अजाय चौधरी 21 वर्सी सर्दी जुखाम की दवा लेने के लिए गया हुआ था जा मेडिकल संचालक ने दवा देनी की वज़ा इंजेक्सन लगा दिया जिससे सर्दी जुखाम तो ठीक नहीं हुआ बलकि हाथ पैर और पूरे बदन में दर्द बढ़ना शुरू हो गया जिसे ठीक करने के नाम पर एक बार फिर मौनू मेडिकल के संचालक के दवारा दो इंजेक्सन और लगाए गए इसके बाद से बेटे की जबान चलना ही बंद हो गई परीजनों ने आनन फानन में निजी सादन से नजदी की समुदायक स्वास केंद बढ़वारा में यूवक को दाखिल करा दिया जहां डॉक्टरों ने जिलास्पताल के लिए मरीज को रवाना किया है इससे पूर में भी ऐसी कई घटनाएं सामने आ चुकी हैं अच्छा कासा परसो दिन ये काम करने गया था परसो ये कल सुबह करीब ग्यारा बारा बजे मोनी मुडिकल लगाया है इस पूरा इसका पूरा जटा रहा जाए और इससके बाद में ये मां इसकी डीजी आ पाउचन Сब्सकी पूरा और गर्डन जकर गया हाथ पाँ जकर गया जीव बाहर आगे आवाज नहीं निकल बार आ था खाना पिर पूस्मे खापा रहा था इसकी माद्वी इसको लेकर उसकी बेडिकल गई फिर दवाई किया दवाई किया फिर दवाई भी दिया तो पाजीशन और खराब खुए ठीक का यहां से लाए थे तो यहां से लाए थे तो आप क्या हो गया यहां इलाज यहां से फिर काम कटने के रिफेर की कि इवसे ये एक पिशेट डभी आया था उसकी जो जीब थी बाहर निकल करके अकड़ गई थी और उसको सासवास लेदेंबे भी परिशानी होई थी खाना खाने में भी पता चला है कि एक दिन से खाना नहीं खा रहा है और यह बता रहा था कि कुछ इंजेक्शिन या कहीं ग को शक्र कर वही कि जाएगी